दोस्तों, Investing Gyan यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले हैं म्यूचुअल फंड के दो बेहतरीन ऑप्शन जो कि कॉमन पर्सन करते हैं, एक तो SIP और दूसरा LUMPSUM। दोनों में क्या डिफरेंस है, कौन सा आपके लिए सबसे ज़्यादा सुटेबल है, सबसे ज़्यादा बेनिफिशियल है, इसी चीज़ पे हम लोग आज बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो देर किस बात की, अभी सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आगे आने वाली वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले डेफिनेशन जान लेते हैं कि SIP क्या होता है और LUMPSUM क्या होता है। देखिए, SIP यानी कि सिस्टमेटिक इन्वेस्टमेंट प्लान, नाम से ही पता है कि यह सिस्टमेटिक होगा। इसमें इन्वेस्टमेंट की एक सिस्टमेटिक तरीके से किया जाता है। SIP investment का एक ऐसा जरिया है जिसमें हम निश्चित अंतराल में किसी म्यूचुअल फंड स्कीम में लगातार पैसा डालते हैं। जैसे प्रत्येक महीने SBI blue chip या किसी में भी कोई भी फंड में आप एक हजार रुपये, पाँच सौ रुपये मंथली बेसिस पे आप एक फिक्स जो सिस्टमेटिक तरीका होता है कि मंथ बाय मंथ आप इसमें डाल सकते हैं। ये हो गई SIP। यह SIP इंस्टॉलमेंट आपके बैंक अकाउंट से डेबिट होती है और आपके म्यूचुअल फंड स्कीम में जमा होती जाती है। SIP एक नियमित निवेश की प्रक्रिया जिसमें हमें लगातार पैसे डालने होते हैं। SIP को आप बैंक की रेकरिंग डिपॉजिट यानी आरडी की तरह भी समझ सकते हैं कि आपको मंथली बेसिस पे जमा करना है और वो ऑटोमेटिक आप जिस भी बैंक अकाउंट से लिंक रखेंगे वहां से कट जाएगा। ये हो गई आपकी SIP। अब LUMPSUM क्या होता है? जैसा कि इसके नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें आपको सिर्फ एक बार इन्वेस्ट करना है, यानी कि इसमें आप लगातार पैसा मंथली बेसिस पे नहीं डालना आपको। आपका जो भी अमाउंट है वो एक बार ही आपने किसी एक म्यूचुअल फंड में डाल दिया, वो हो गया आपका LUMPSUM। यानी कि इसमें आप लगातार पैसा ना डालकर सिर्फ एक बार में संपूर्ण निवेश कर सकते हैं। जैसे कि आपने SBI या किसी का भी फंड में वन टाइम एक लाख रुपए जमा करके छोड़ दिया है। इसे आप बैंक एफडी की भांति भी समझ सकते हैं। जैसे SIP को आप आरडी समझ रहे हैं मंथली बेसिस पे, तो LUMPSUM को आप एफडी समझ सकते हैं, जिसमें आप एक निश्चित राशि जमा करते हैं एक निश्चित टाइम पीरियड के लिए और उस टाइम पीरियड पे आपको उसका इंटरेस्ट मिलता है। अब बात करें दोनों में अंतर क्या है। देखिए, SIP यहाँ है और LUMPSUM यहाँ है। निवेश की अवधि, इसमें जो है निर्धारित समय के लिए आप लगातार इन्वेस्टमेंट करते हैं, ये वन टाइम इन्वेस्टमेंट होता है। अब देखिए, इसमें न्यूनतम निवेश आप 500 से स्टार्ट कर सकते हैं SIP, लेकिन इसमें न्यूनतम 5000 का निवेश करना कंपलसरी, और कुछ ऐसे होते हैं जो 1000 का भी निवेश करवाते हैं। अब कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टमेंट की बात करें तो अलग-अलग मार्केट स्थिति में SIP होने से कॉस्ट एवरेज होती रहती है। रूपी कॉस्ट एवरेजिंग इसमें LUMPSUM में नहीं होती है। वन टाइम इन्वेस्टमेंट के कारण कॉस्ट बहुत ज्यादा कम हो जाती है, क्योंकि एक बार ही आप इन्वेस्ट कर रहे हैं।
रिस्क फैक्टर की बात करें तो अलग अलग मार्केट परिस्थितियों में निवेश के कारण रिस्क कम रहता है, क्योंकि आप एक फिक्स डेट पे तो पैसे जमा नहीं कर रहे हैं SIP में। जिस टाइम मार्केट डाउन है उस टाइम भी कर रहे हैं और जिस टाइम मार्केट अप है उस टाइम भी कर रहे हैं, तो इससे आपको फायदा होता है, रिस्क फैक्टर इसमें थोड़ा कम हो जाता है। अब बात करें वन टाइम इन्वेस्टमेंट की, तो इसके कारण इसमें रिस्क की संभावना जो है वो ज़्यादा बढ़ जाती है। और रिटर्न की बात करें तो वास्तविक लाभ जो होता है इसमें LUMPSUM से कम होता है, क्योंकि इसमें आपने LUMPSUM में वन टाइम इन्वेस्टमेंट किया है तो इसके पूरा जो होल अमाउंट होता है उस पर आपको इंटरेस्ट मिलता है LUMPSUM में। लेकिन इसमें आपको मंथली बेसिस पे जो आप जमा करते हैं तो अमाउंट जैसे जैसे बढ़ता है उस अमाउंट पे आपको इंटरेस्ट मिलता रहता है। अब बात करें इन दोनों के कंपेयर एक टेबल फॉर्म में, जिसमें कि हम जो मिनिमम अमाउंट है दोनों का सेम अमाउंट पे हम लोग कैलकुलेट करेंगे और सेम रिटर्न परसेंटेज भी देखेंगे। मान के चलिए SIP भी कर रहे हैं और LUMPSUM भी कर रहे हैं, तो SIP अमाउंट आप रखते हैं दो हज़ार प्रति महीना के तो, और इसमें तो मंथली बेसिस पे कुछ होता ही नहीं है। तो टोटल इन्वेस्टमेंट अगर हम लोग दस साल के लिए करते हैं, मान लीजिए टेन ईयर के लिए हमने कोई इन्वेस्टमेंट किया और ये दो दो हज़ार महीने का देखा जाए तो ये टोटल जो दस साल के लिए आपका इन्वेस्टमेंट हो जाएगा दो लाख चालीस हज़ार SIP में। लेकिन वही दो लाख चालीस हज़ार आपने फर्स्ट मंथ में ही, फर्स्ट टाइम ही इसमें LUMPSUM में डाल दिया, तो जो हम लोग कैलकुलेट कर रहे हैं वो फिफ्टीन परसेंट जो इंटरेस्ट रेट है उस पर कैलकुलेट कर रहे हैं। तो अगर SIP में आप पर मंथ के तौर पे दो हज़ार रुपये जमा करते हैं और टोटल दो लाख चालीस हज़ार दस साल में आप जमा कर पाते हैं, पंद्रह परसेंट के इंटरेस्ट रेट से आपको देखा जाए तो टोटल वैल्यू जिसकी होती है पाँच लाख संतावन हजार तीन सौ पंद्रह हो जाएगी। लेकिन यही चीज अगर हम लोग LUMPSUM में करते हैं, सेम इंटरेस्ट रेट पे दो लाख चालीस हजार अगर आप रखते हैं दस साल तक, तो ये नौ लाख सत्तर हजार हो जाता है। तो आप सीधा देख रहे हैं यहाँ से लगभग डबल के अप्रॉक्स में आपको मिल रहा है रिटर्न। लेकिन मामला कहाँ है कि पैसे आपने इसमें हर महीने दो दो हजार किया तो आपको टेंशन फ्री है कि मैंने दो हजार रुपये बचाए हर महीने मैंने जमा कर दिए। लेकिन यहाँ पे आपके पास एक मोटा रकम फर्स्ट पहली बार ही होना चाहिए दो लाख चालीस हजार, तभी आपको ये चीज का लाभ मिलेगा। अब इससे कुछ नुकसान भी है, कुछ फायदे भी है, वो भी आपको बताते हैं। देखिए नुकसान और फायदे की बात करें तो जो SIP है इसमें रिस्क फैक्टर कम हो जाता है। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे बताया इसमें रिस्क फैक्टर की कमी है। रीजन क्या है कि आप मार्केट अप डाउन हर मंथ थोड़ा ऊपर नीचे होता रहता है, तो आप इसमें पैसे भी हर मंथ जमा कर रहे हैं, तो हो सकता है किसी मंथ में आपको नुकसान भी हो तो वो कवर आपको नेक्स्ट मंथ में हो जाएगा। लेकिन हो सकता है कि आपने LUMPSUM में वन टाइम आपने दे दिया और किसी एक म्यूचुअल फंड में आपने जमा कर दिया वो दस साल के बाद वो बहुत ही नुकसान अगर आपको दे दे, एकदम ही डाउन हो जाए, तो आप वहां पे फंस सकते हैं। तो इस कारण से LUMPSUM उनके लिए है जो पूरी तरीके से फाइनेंशियली एकदम अच्छे तरीके से पूरा सेटल्ड है कि चलो दो लाख रुपए मैंने उसमें जमा करके मैं भूल चुका हूं। और LUMPSUM या SIP कुछ भी करने से पहले आपको एक बार मार्केट की नॉलेज होनी बहुत जरूरी है। आप ऐसे नहीं कि कोई भी वीडियो देख के आप इन्वेस्ट कर दें, आपको पहले नॉलेज लेनी बहुत जरूरी होती है। तो LUMPSUM उनके लिए है जो पूरी तरीके से फाइनेंशियली फ्रीडम, पूरी तरीके से फ्री हो चुके हैं कि हाँ अब हम इतना रुपया तो इसमें जमा करके हमें कोई टेंशन नहीं है। लेकिन SIP छोटे-छोटे जो कम कमाने वाले सैलरी पर्सन है उनके लिए भी SIP बेस्ट होता है। तो इन दोनों में ये चीज आप देख सकते हैं, रिस्क फैक्टर के मुकाबले में SIP लो रिस्क फैक्टर लेके चलता है और LUMPSUM हाई रिस्क पे चलता है। लेकिन रिटर्न की बात करें तो LUMPSUM में रिटर्न अच्छा है, अगर आप कर सकते हैं तो LUMPSUM कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको वन टाइम इतने पैसे नहीं है तो आप SIP को चुने और अच्छा रिटर्न आप पा सकते हैं। तो ये थी पूरी डिस्कशन, पूरे अच्छे तरीके से मैंने आपको समझा दिया क्या होता है LUMPSUM और SIP। आशा करते हैं आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आया। फिर भी कोई क्वेश्चन रह जाए तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर लिख सकते हैं अपने क्वेश्चन, हमारी टीम आपकी पूरी सहायता करने की कोशिश करेगी। मिलते हैं एक नए वीडियो में।